दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि मर्द तो संभोग के लिए तयार होता है लेकिन महिला इसके लिए तयार नहीं होती है वह संभोग से बचने के लिए तरह तरह के बहाने बनाती है कभी तो वह नीन का बहाना बनाती है तो कभी बीमारी का कभी थकान का तो कभी सुबह जल्दी उठने का दोस्तों महिलाओं का संभोग ना करने के लिए इस तरह के बहाने का कारण होता है, उनका संभोग के लिए मुद्ध नहोना और ऐसा ज्यादतर देखा गया है कि महिलाइ चाहे पति होए अलवर सब के सामने ऐसे ही बहाने बनाती है लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपकी पत्नी या प्रेमिका ऐसे बहाने ना बनाएं, बल्कि वह खुद ही ही बोले कि उसे संभोग करना है तो आप क्या कहेंगे, जी हाँ दोस्तों, अच में अपके लिए कुछ ऐसा घरेलू नुस्खे लेकर आई हूँ, जिनको अगर आप प्रेमिका को खिला या पिला देते हैं, तो वह रोज आप से संभोग करेगी इन नुस्खों के बारे में पूरी जानकारी लेनी के लिए, कृप्रिया इस वीडियो को शुरू से आखिर तक पूरा जरू देखिएगा, और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक नहीं किया है, तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो की अप्टेट आसानी से मिलती रहें, तो दोस्तों चाहिए जानते हैं इन नुस्खों के बारे में, एक ग्लास दूद में 10 क्राम किशमिशन, 2 ग्राम दाल चीनी का पावडर मि मात्र कुछ दिनों तक एह नुस्खा देने से स्त्री को काम विग होता है, और वहर रोजाना संभोग करने के लिए ललायत रहती है, बादाम, किशमिस और मुनक्ता तीनों चीजों को रात में पानी में भिगोकर रख दें, और सुबह होने पर ये चीजे पत्नी को और उनको संभोग के लिए पागल करने में एहम भूमे का अदा करती है, हर रोज दो खजूर खिलाने से भी महिलाओं में जबरदस्त काम इच्छा पैदा होती है, अगर आप संभोग के बाद 15 ग्राम गुद महिला को खिलाएंगे, तो इस से कमजोरी भी नहीं आएगी और दुबारा से संभोग के लिए जल्दी मुद बनेगा, अगर आपकी पत्नी आंदा खाती है, तो रोजाना रात में सोने से पहले आधा उबला हुआ अंदर आधा चमच अदरक का रस और एक चमच शहद के साथ एक महिने तक खिलाएंगे तो आपकी पत्नी के अंदर इतनी कर्मी आ जाएगी, कि वह बिना संभोग के आपको छोड़ेगी ही नहीं, इसके आलवा अगर आपके और आपकी पत्नी के बीच किसी तरह का कोई तनाव या लदा शगा है, तो सबसे पहले उसे सुलजाए क्यूंकि सबसे जरूरी है आपसी प्यार, और यही वह चीज है, त वो औरत और मर्द दोनों को एक दूसरे के करीब लाता है, इसलिए प्यार को कभी ना मरने दें, दोस्तों उमीद है यह वीडियो आपको पसंदाए होगी, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है, तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, और हमारे चानल को सबस प्सक्राइब जरूर कीजिएगा, तन्यवाद